जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बहुत ही आसान और बहुत ही कारगर एवं सिद्ध उपाय बताने जा रहा हूँ। यह प्योर टेट का टोटका है। इसमें आपको किसी भी तरह की कोई पूजा पाठ की या कोई विशेष ऐसी साधन सामग्री की आवश्यकता नहीं होगी। बहुत ही सरल उपाय है। सिर्फ एक ग्लास पानी से आप आपकी जो कोई भी तकलीफ़ है उसको किस तरह से दूर कर सकते हैं वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपके ऊपर आई हुई तकलीफ़ें, मुसीबतों को ये पानी जो है वो हर लेगा और आपके जीवन में दोबारा से खुशियाँ लौटा करके ले आएगा। चाहे आप पर कर्जा हो गया हो या आपका कामकाज छूट गया हो या आपके घर में क्लेश हो रहा हो या कुछ भी इस तरह की घटनाएँ आपके घर में घट रही हों जो आपको लगातार परेशान कर रही हों, जो आपका सुख चैन छीन ले रही हों, यदि इस तरह की घटनाएँ आपके घर में घट रही हैं, बेवजह क्लेश हो जाते हों, बाहर कहीं पर भी आप जाते हैं आपका मन नहीं लगता है या बाहर भी आपका किसी न किसी के साथ बेवजह कहीं ना कहीं बोलाचाली हो जाती है या कोई व्यक्ति आपका अपमान कर देता है, यदि इस तरह की नौबतें बार-बार आ रही हैं तो समझ जाना चाहिए कि कुछ ना कुछ ऐसी घटनाएँ घट गई हैं, कुछ ऐसा हो गया है कि जिसके वजह से कुछ ऐसी शक्तियाँ, कुछ ऐसी चीज़ें आपके पीछे पड़ गई हैं कि जो आपका भला नहीं होना देना चाहती हैं। कुछ ऐसा किसी ने कर दिया है कि आप चाह कर भी मेहनत उतनी नहीं कर पा रहे हैं और या तो आप मेहनत करते हैं तो ये चीज़ें आपके जो मेहनत का जितना फल होना चाहिए था वो फल आप तक नहीं पहुंचने दे रही हैं। ऐसे में आप निराश हो जाते हैं और फिर नए काम को जब आप करने के लिए जाते हैं तो आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं रहता, वो उत्साह नहीं रहता, वो धगस नहीं रहती है, वो जोश नहीं रहता है कि जिससे दोबारा से आप उस काम को करें और उसमें सफलता उतनी तेज़ी से प्राप्त कर पाएँ। तो इसके लिए आपको करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उसके पहले यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तंत्र, मंत्र, टोने टोटके के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं, अंक शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र, व्रत, त्यौहार, पूजा विधि इत्यादि के बारे में भी समय समय पर जानकारी प्रदान करते रहते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी हम इसी चैनल के माध्यम से इसी तरह की जानकारी आपको देते रहेंगे। <clears throat> तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ आज का उपाय कि आज के उपाय में आपको करना क्या है।
ये इस उपाय को आप रात्रि के समय कर सकते हैं, किसी भी उस समय वो उसका दिन का बाध्य नहीं है, लेकिन यही है कि इसको आपको रात्रि के समय करना है। जब भी आप इस उपाय को करें संपूर्ण स्वच्छता के साथ करें। इस चीज़ का खास ध्यान रखें कि जब भी आप इस उपाय को करें तो मांस मदिरा ऐसी चीज़ों का सेवन न करें, ब्रह्मचर्य का पालन करें, तब आप इस उपाय को करें। और इसके बाद आप देखेंगे कि आपके घर में आई हुई कितनी ही बड़ी नेगेटिव एनर्जी शक्ति क्यों नहीं होगी, नकारात्मक, वो चली जाएगी। दोस्तों, जब आप सोने के लिए जाते हैं उस समय आप क्या करें, एक ग्लास में पानी ले लें, पूरा ग्लास पानी का भर लें और इसके बाद में उसमें से आप एक घूंट पानी पी लें। एक घूंट पानी पीने के बाद में उस ग्लास को आप क्या करें कि आपके घर में जहाँ कहीं भी ऐसी जगह हो कि जहाँ पर आपने चीज़ें ज़्यादा रखी हों, ऐसी जगह जहाँ जैसे कबाड़ी रहती हो, ऐसी कहीं पर यदि आपके घर में जगह है तो वहाँ पर इस जूठे हुए ग्लास को आप लेकर के जाएं और उस पूरे कमरे में धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता इस ग्लास को लेकर के चलते रहें, धीरे धीरे चलते रहें। अब इस ग्लास को लेकर के आ जाएं और जहां आप सोते हैं वहां आपके सिरहाने यह उंगली उस पानी में डाल दें और इसके बाद आपके सिर से थोड़ा सा दूर आप इसको रख दें। ऐसा करने से आपके मस्तिष्क में आपके अंदर आई नेगेटिव एनर्जी को भी ये शोषित कर लेगा और आपके घर में जो भी नेगेटिव एनर्जी होगी उसको भी ये पानी अपने अंदर शोषित कर लेगा। और अच्छाई और बुराई ये दोनों के लिए, यानी आपके साथ भला हो रहा है या बुरा हो रहा है, इसके लिए दो ही शक्तियां जिम्मेदार है, एक नेगेटिव एनर्जी और एक पॉजिटिव एनर्जी। तो ऐसा करने से जो भी नेगेटिव एनर्जी, नकारात्मक शक्ति, चाहे आप उसको कोई भी नाम दे दें, वो इस पानी के अंदर आ जाएगी। सवेरे क्या करें, स्नान के पूर्व जैसे ही आप उठते हैं ये पानी लें, तुरंत घर से बाहर जाए, कोई आपको रोके टोके नहीं, इस बात का खास खास ध्यान रखें। घर से तुरंत बाहर निकल जाए। सवेरे उठते के साथ जब भी आपकी नींद खुल जाए पहली बार, तुरंत आप उठ जाए, उस दिन आपको दोबारा सोना नहीं है। और इस पानी भरे हुए ग्लास को आप बाहर ले जाएं और तुरंत जाकर घर से दूर फेंक दें। जितनी भी आपके घर में नकारात्मक शक्ति थी वो इस पानी के अंदर आ गई, अब वो घर से दूर चली गई है। आप देखेंगे कि अब आपके साथ में सारा ही कुछ शुभ होने लग जाएगा, अच्छा होने लग जाएगा और फिर से खुशहाली आपके घर में दोबारा लौट करके आ जाएगी। फिर आप घर में लौट करके आ जाएं, स्नान वगैरह कर लें। इस ग्लास का आप दोबारा घर में इस्तेमाल कर सकते हैं, अच्छे से इसको धोकर साफ करने के बाद। तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।